तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि लूमियस कंपनी की मेरे पास एक 12 वोल्टेज की battery है। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि जो मार्केट में इस टाइप की लाइट आती है जो कि हमारे 4 वोल्टेज पे काम करती है, तो इस टाइप की लाइट को बिना रेजिस्टेंस के किस तरीके से आप 12 वोल्टेज की battery से यूज कर सकते हो। तो सब कुछ मैं आज की वीडियो के अंदर आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना। और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, जो इस टाइप की लाइटें आती है ना, इसके ऊपर वैसे तो लिखा होता है 4 वोल्ट। देखिए जैसे कि यहाँ पे आप साफ-साफ देख भी सकते हो कि यहाँ पे डीसी 4 वोल्ट लिखा हुआ है, लेकिन ये जो लाइट होती है ये हमारे 3 वोल्टेज पे काम करती है। तो चलिए एक बार मैं आपको चेक भी करा दूं कि किस तरीके से ये 3 वोल्टेज पे काम करती है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास कटी हुई एक लाइट है, तो यहाँ पे इस एलईडी को मैं जला के आपको दिखाऊंगा कि ये कितने वोल्ट ले रही है। तो इसके लिए देखिए मेरे पास ये मेरा एलईडी टेस्टर है, तो इससे हम चेक करेंगे, ठीक है। सुपर एलईडी टेस्टर है ये हमारा। इसकी मदद से आप कोई भी एलईडी देख सकते हो कि वो कितने वोल्टेज पे काम करती है, कितने वोल्टेज पे नहीं काम करती। इस तरीके से देखिए, जैसे मैंने इसको सप्लाई दी तो यहाँ पे अभी ये जब तक 300 नहीं हो जाएगा तब तक हमें वेट करना है। यहाँ पे जब 300 हो जाएगा तो उसके बाद हम इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 300 रीडिंग शो कर रहा है। ये देखिए मैं लाइट को बंद करके दिखा दूं आपको। इस तरीके से अब आपको बिल्कुल साफ-साफ यहाँ पे 300 दिखाई दे रहा है। तो ये जो हमारा सुपर एलईडी टेस्टर है, इसकी मदद से हम 300 वोल्टेज तक की एलईडी को बड़े ही आराम से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे जितनी भी एलईडी वोल्ट लेता है यहाँ पे हमें शो हो जाती है। तो एक बार आप देख लेना कि यहाँ पे जैसे कि हमें इस सिंगल एलईडी को चेक करना है, तो यहाँ पे जैसे कि डीसी 4 वोल्ट लिखा हुआ है, यानी ये जो एलईडी है हमारी 4 वोल्टेज की है इसके हिसाब से। बाकी अगर हम इस टेस्टर से चेक करते हैं तो देखिए ये कितनी वोल्ट ले रही है, इससे हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए प्लस माइनस देख के हमें इस प्रोब को लगाना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने प्रोब को लगाया, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सिंगल एलईडी हमारी यहाँ पे काम कर रही है। और यहाँ पे मीटर के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे कितने वोल्ट ले रहा है। इस मीटर के अंदर भी देखिए आप यहाँ पे ये एलईडी कितने वोल्ट ले रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये 3 वोल्टेज के आसपास यहाँ पे ये हमारी सिंगल एलईडी ले रही है, जबकि इसके ऊपर लिखा हुआ है कि 4 वोल्ट। तो ये जो हमारी सिंगल एलईडी होती है ये हमारी 3 वोल्टेज पे काम करती है। तो यहाँ पे ये तो हमने चेक कर लिया कि ये जो हमारी एलईडी है कितने वोल्टेज पे काम करती है। वहीं अगर हम इन सारी एलईडी को एक साथ भी चलाएं तब भी ये हमारी 3 वोल्टेज के आसपास ही लेगा। ये देखिए लाइट को एक बार बंद करके फिर से दिखा दूं मैं आपको। यहाँ पे मान लो ये मेरे पास एलईडी पैनल है, तो इसके अंदर हमारी टोटल 5 एलईडी लगी है। तो इसको भी अगर हम एक साथ जलाएं तो यहाँ पे तब भी ये उतनी ही वोल्टेज लेगा। ये देखिए जैसे मैंने इसको लगाया तो आप देख सकते हो लगभग तीन वोल्टेज के आसपास ही यहाँ पे शो कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो दस एलईडी लगी हो, जो पचास एलईडी लगी होगी, तब भी यहाँ पे हमें वोल्टेज सेम ही शो करेगा, इसके अंदर वोल्टेज में कोई भी चेंजिंग नहीं आएगी। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि ये जो हमारी एलईडी है, ये सारी सारी हमारी पैरेलल के अंदर जुड़ी हुई है, ठीक है। अब ये जो पैरेलल क्या होता है, पैरेलल के अंदर ये होता है जो हमारी सारी एलईडी है उनके प्लस प्लस एक वायर से जुड़ी है और माइनस माइनस एक वायर से जुड़ी हुई है। तो यहाँ पे देखिए हम क्या करने वाले हैं, इस 12 वोल्ट battery से इस लाइट को जलाने वाले हैं। तो इसके लिए अगर हम इसको डायरेक्ट लगा देंगे तो ये एलईडी हमारी खराब हो जाएगी। ये देखिए एक बार मैं आपको दिखा भी दूं, ये एलईडी हमारी अभी मैंने आपको चेक कराई, बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही थी। अगर हम इस एलईडी को 12 वोल्टेज की लाइट से डायरेक्ट चलाते हैं फिर देखो क्या होता है। चेक करा दूं, ये जो लाइट है ये हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। ये देखिए इस तरीके से काम कर रही है, ठीक है। अब इसको अगर हम इससे जलाते हैं तो देखिए लगाते ही ये लाइट हमारी ख़राब हो जाएगी। ये मैं आपको सब कुछ प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। ये देखिए जैसे मैंने इसको लगाया तो ये ख़राब हो गई और इन एलईडी के बीच में अगर आप देखोगे तो ये एलईडी हमारे बीच में से काली पड़ गई है। यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो ये एलईडी हमारी ख़राब हो गई, ये देखिए बीच बीच में से काली पड़ गई है, यहाँ पे ये काली हो गई है, यहाँ पे देखिए हल्का सा धब्बा आ गया, यहाँ पे भी धब्बा आ गया, यहाँ पे भी आ गया। और अगर अब इसको हम यूज में लेते हैं तो यहाँ पे ये लाइट हमारी काम नहीं करेगी क्योंकि ये एलईडी हमारी पूरी ख़राब हो चुकी है। तो इस तरीके से भाई अगर आप डायरेक्ट इसको लगा दोगे 12 वोल्टेज से तो ये एलईडी हमारी ख़राब हो जाएगी। तो इसके लिए आप दो चीज़ कर सकते हो, या तो आप बीच में रेजिस्टेंस यूज करो। अगर आपके पास रेजिस्टेंस नहीं है तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको एक बिल्कुल अलग तरीका बता रहा हूँ, उस तरीके से आप इस टाइप के पैनल को बिना ही रेजिस्टेंस के जला सकते हो। वो कैसे करना है उसके लिए देखिए सबसे पहले मैं आपको इसे कनेक्शन बता दूं डायग्राम के थ्रू, और फिर उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए इस पेपर के अंदर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि जो इस टाइप के पैनल होते हैं इसके अंदर होता क्या है कि जो हमारे पैनल होते हैं ना, इनके अंदर हम ये देखिए ड्राइंग मेरी इतनी अच्छी है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो इस तरीके से मान लो कि इसके अंदर एलईडी लगी हुई है, ठीक है, मान लो चार एलईडी लगी है और सभी एलईडी के अंदर प्लस माइनस होता है। ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया, ये एलईडी का माइनस हो गया, ये फिर प्लस और ये माइनस, और फिर ये प्लस हो गया और ये माइनस हो गया, ठीक है। अब इस तरीके से हमारी एलईडी है ये, ठीक है। अब इसके अंदर कनेक्शन कैसे होते हैं, इनके कनेक्शन ऐसे होते हैं, सभी एलईडी के प्लस प्लस तो एक साथ ऐसे जुड़े रहेंगे और माइनस माइनस एक साथ ऐसे जुड़े रहते हैं। और यहाँ से हमारी एक प्लस वायर निकल गई और यहाँ से हमारी एक माइनस वायर निकल गई। ये कनेक्शन हमारे इस तरीके की जो स्ट्रिप लाइट आती है उसके अंदर ऐसे ही पैरेलल के अंदर कनेक्शन होते हैं। तो यहाँ पे अगर हमें इसे 12 वोल्टेज से इस एलईडी को रन करवाना है तो यहाँ पे इस कनेक्शन को हटा के हमें इसके सीरीज में कनेक्शन करने पड़ेंगे। अब वो हम कनेक्शन कैसे करेंगे वो देख लो। उसके लिए देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। यहाँ पे क्या है कि मेरे पास ये वाली लाइट है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो हमें क्या करना है, चार एलईडी को ही लेना है। 12 वोल्टेज से जलाने के लिए हम चार ही एलईडी का यूज करेंगे तो यहाँ पे हम चार एलईडी को सीरीज़ में करेंगे तो ये हमारी 12 वोल्टेज की लाइट बन जाएगी। और अगर आप इसे पाँच एलईडी को ऐसे सीरीज़ में करोगे तो ये 15 वोल्ट पे काम करेगी। काम तो तब भी करेगी 12 वोल्टेज से, लेकिन इसकी थोड़ी सी रोशनी डाउन हो जाएगी। यहाँ पे मैं आपको करके भी दिखाऊँगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनके कनेक्शन को हमें कट करना पड़ेगा, क्योंकि ये पैरेलल में जुड़े हुए हैं, प्लस प्लस एक साथ जुड़ा है, माइनस माइनस एक साथ जुड़ा है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले कोई ब्लेड लेना है, ठीक है, कोई आप ब्लेड ले लो और ब्लेड से हमें इसके कनेक्शन को कट करना है। ये देखिए, ये जो हमारा प्लस माइनस है, इसको हमें इस तरीके से ध्यान से ये काम करना है। इस तरीके से हमें इसको ब्लेड से ऐसे कट करना है ताकि इसका प्लस माइनस का कनेक्शन हमारा कट जाए। इस तरीके से कोई भी आप ब्लेड या पैनी चीज़ ले लो और सभी को आपको इस तरीके से कनेक्शन कट कर लेना है। ये देखिए, इस तरीके से आपको बार बार करना है। इस तरीके से जब आप करोगे ना तो इसका कनेक्शन आगे वाली एलईडी कट जाएगा। अब ये आपस में जुड़ी हुई है तो ये जो बीच में आपको कट दिखाई दे रहा है, यहीं से आपको ऐसे ब्लेड से कट कर देना है। तो मैं क्या करता हूँ, सभी एलईडी के बीच में ऐसे कट मार लेता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने ब्लेड से इसको बीच में से कट कर लिया है। अब यहाँ पे कट करने के बाद ये चीज़ आपको कंफर्म कर लेनी है कि ये लाइनें हमारी अलग-अलग हो गई है या फिर नहीं हुई। तो उसके लिए हमें क्या करना है, battery से फिर से चेक करना है। देखिए, अभी तक क्या हो रहा था कि अगर हम इसको एक साथ प्लस माइनस को जोड़ देते थे तो सारी एलईडी हमारी एक साथ जलती थी। तो यहाँ पे देखिए, अब अगर हम इस तरीके से चेक करेंगे तो यहाँ पे हमारी एक एक एलईडी जलेगी। देखिए, यहाँ पे एक एलईडी जल रही है, उसके बाद इस वाले एलईडी के प्लस माइनस पे रखेंगे तो ये एलईडी जलेगी, उसके बाद इस वाले एलईडी के माइनस प्लस पे रखेंगे तो ये एलईडी जलेगी, और उसके बाद ये हमारी लास्ट वाली एलईडी जलेगी। तो इस तरीके से यहाँ पे ब्लेड मारने के बाद ना ये आपको कंफर्म कर लेना है कि कोई एलईडी हमारी एक साथ तो नहीं जल रही सप्लाई देने पे, ठीक है। तो इससे ये हमें क्लियर हो गया कि इनके कनेक्शन हमारे कट आउट हो गए। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सीरीज में कनेक्शन करना है। तो यहाँ पे मैं फटाफट कनेक्शन कर लेता हूँ, उसके बाद फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे मैंने इस पैनल को अब सीरीज में कनेक्ट कर लिया है और आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने यहाँ पे कनेक्शन करे हैं। थोड़ा सा मैं आपको नज़दीक से दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे क्या है कि ये जो हमारी पहली एसएमडी है, इसका जो प्लस पॉइंट है, इसको मैंने दूसरी एसएमडी के माइनस पॉइंट से कनेक्ट किया है। और उसके बाद ये जो दूसरी एसएमडी है, इसके प्लस पॉइंट को मैंने तीसरी एसएमडी के माइनस के साथ में कनेक्ट किया है। और उसके बाद ये देखिए जो हमारी चौथी प्लस वाली पॉइंट है, इसको मैंने चौथी एलईडी के माइनस के साथ में कनेक्ट किया है। तो इस तरीके से एक हमारे पास प्लस बच गया लास्ट में और यहाँ पे माइनस बच गया। तो इस तरीके से ये जो हमारी अब एलईडी है, ये 12 वोल्टेज की बन चुकी है। और चलिए मैं आपको टेस्ट भी करा दूं कि किस तरीके से ये एलईडी अब काम करेगी। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले मैं अपने उसी टेस्टिंग डिवाइस से मैं आपको चेक कराना चाहूँगा। तो ये देखिए, ये मेरा सुपर एलईडी टेस्टर है, इससे हम चेक करेंगे। देखिए, अभी तक जब मैंने इसको सप्लाई दी थी तो यहाँ पे तीन वोल्ट आ रही थी। ये थोड़ा सा मैं लाइट को बंद कर लूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ। अब देखते हैं अगर इसको हम सप्लाई देते हैं तो हमें कितनी वोल्ट मिलती है। तो यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है ये हमारा प्लस का है, एक को मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ और ये वाला जो पॉइंट है ये माइनस का है, तो इसको मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो इस तरीके से आप अब स्क्रीन पे देख सकते हो कि यहाँ पे अब हमें 12 वोल्ट शो कर रही है। ये देखिए, थोड़ा सा लाइट को मैं इधर कर लूँ ताकि आप सही से देख पाओ।
तो इस तरीके से अब आप देख सकते हो कि हमें स्क्रीन पे 12.9 या 8 के आसपास दिखा रहा है। इसका मतलब ये जो हमारा एलईडी पैनल है ये 12 वोल्टेज का बन गया है और ये बिल्कुल बढ़िया तरीके से अब काम करेगा। तो चलिए अब मैं 12 वोल्टेज की battery पे आपको इसे चला के दिखाता हूँ। ये तो हमने टेस्टिंग डिवाइस से चेक करा है। अब यहाँ पे इसको हम चला के आपको दिखाते हैं हमारी 12 वोल्टेज की battery पे काम करेगी या फिर ख़राब हो जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने वायर को छील लिया है। तो देखिए अब प्लस को प्लस में और माइनस को माइनस में हम लगाएंगे। तो इस तरीके से देखिए मैं यहाँ पे वायर को जोड़ रहा हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये हमारी सारी एलईडी बिल्कुल फुल रोशनी में अच्छे तरीके से काम कर रही है। ये देखिए मैं लाइट को बंद कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो कि ये तीन वोल्टेज की लाइट हमारी 12 वोल्टेज की battery से बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। तो इसी तरीके से अगर आपके पास इस टाइप की कोई भी तीन वोल्ट या चार वोल्टेज की लाइट है और अगर आप उसे 12 वोल्टेज की battery से बिना रेजिस्टेंस के चलाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको इसके पैरेलल कनेक्शन को सीरीज में करना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको बता दिया इस तरीके से करना है। और उसके बाद आप किसी भी बारह वोल्टेज की battery से इस लाइट को यूज कर सकते हो और ये लाइट जल्दी से हमारी ख़राब भी नहीं होगी। तो Umeed Karta Hu कि भाई आपको हमारी ये video पसंद आई होगी और video पसंद आई हो तो video को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।